स्वागत है आप सभी का एक नई वीडियो श्रृंखला में। मेरा नाम है HP SOLANKI. सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में अपने एक निर्णय में बलात्कार के मामले में टू फिंगर टेस्ट पर रोक लगाते हुए चेतावनी दी इस तरह के परीक्षण करने वाले व्यक्तियों को कदाचार का दोषी माना जाए। यह निर्णय जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ और जस्टिस हिमा कोहली की पीठ द्वारा दिया गया। उल्लेखनीय है कि सुप्रीम कोर्ट वर्ष 2013 में ही टू फिंगर टेस्ट को असंवैधानिक घोषित कर चुका है। बावजूद इसके यह प्रक्रिया कमोबेश आज भी जारी है। अगर इस फैसले के अहम बिंदुओं की बात करें तो अदालत ने कहा है कि इस तरह के अमानवीय परीक्षण का कोई वैज्ञानिक आधार नहीं है। यह बलात्कार के आरोपों को न तो साबित करता है और न ही खारिज करता है। इसके बजाय यह टेस्ट बलात्कार या यौन उत्पीड़न की पीड़ित महिलाओं को पुनः प्रताड़ित करने और पुनः आघात पहुंचाने के समान है तथा यह उनकी गरिमा का अपमान है। इस फैसले में न्यायमूर्ति डी वाई चंद्रचूड़ ने कहा है कि टेस्ट का मकसद यह पता लगाना है कि महिलाओं के साथ शारीरिक संबंध बने थे या नहीं। यह इस तथ्य के लिए अप्रासंगिक है कि उनके साथ बलात्कार हुआ था या नहीं। सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि यह धारणा गलत है कि सेक्सुअल एक्टिविटी महिलाओं के साथ रेप नहीं हो सकता। बताते चलें, टू फिंगर टेस्ट पर जस्टिस वर्मा कमेटी ने क्या कहा था। 2012 के निर्भया गैंगरेप मामले के तुरंत बाद गठित पूर्व न्यायाधीश जे एस वर्मा की अध्यक्षता वाली समिति ने टू फिंगर टेस्ट पर प्रतिबंध लगाने तथा यौन उत्पीड़न के मामले के लिए सख्त कानून लाने की सिफारिश भी की थी। जस्टिस वर्मा समिति के अनुसार इस परीक्षण का यौन उत्पीड़न के मामले से कोई भी संबंध नहीं है। इस परीक्षण के आधार पर शारीरिक संबंध के अभ्यस्त होने जैसे निष्कर्ष नहीं निकाले जाने चाहिए तथा यह कानूनी रूप से निषिद्ध है। याद रहे, इसी जस्टिस वर्मा समिति की अनुशंसा के आधार पर आपराधिक कानून संशोधन अधिनियम 2013 पारित किया गया। अगर सुप्रीम कोर्ट के निर्णयों की बात करें तो निजता का उल्लंघन मई 2013 में सुप्रीम कोर्ट ने बलात्कार पीड़ितों पर टू फिंगर टेस्ट पर इस आधार पर रोक लगा दी। इससे उनकी निजता के अधिकार का उल्लंघन होता है। वैकल्पिक प्रक्रियाओं की बात करें तो अदालत ने सरकार से यौन मामले की पुष्टि के लिए बेहतर चिकित्सा प्रक्रिया प्रदान करने के लिए कहा था। इसका एक तथ्य यह भी है कि यह टेस्ट महिलाओं के लिए दर्दनाक है। यह परीक्षण चिकित्सीय रूप से अनावश्यक भी है तथा यह महिलाओं के प्रति अपमानजनक तथा अक्सर दर्दनाक होता है, जिसे समाप्त किया जाना चाहिए। आपको हमारी ये वीडियो श्रृंखला कैसी लगी, आप लाइक या डिसलाइक का चुनाव कर सकते हैं। साथ ही HP SOLANKI study को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।